आगे पड़ेंगे खबरों के और अगली ख़बर आपको हम बताते हैं जो हाँ पर गोंडा दौरे पर कापनेट मंत्री अनल राजबर अनल राजबर गोंडा के दौरेपर है और यूपी सरकार के आपको बतादे की सौध नों के उपलब्धियों को लेकर करेंगे प्रेस कॉं सरकार में यहां पर आपको बता दे की प्रेस कॉंफरेंस भी करेंगे तो फलहाल यह बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं यह आम खबर सामने आ रही है जो हां पर गुंडा के दौरे पर हैं कैपनिट मंतरी अनल राजबर तो अनल राजबर गुंडा के दौरे पर पहुंच रहे हैं यह आहिंख खबर सामने आ रही है UP सरकार के 100 दिन की उप्लब्धियों को लेकर प्रेस कॉंफरंस करेंगे यह पर 30 बजे सरकिंहाँ ऑस पहुचने की बाद सामने आ और प्रेस कॉन्फरेंस जो भी करेंगे अनिल राजभर गुंडा के दौरे पर काबिनेट मंतरी अनिल राजभर तो फिलहाल ये एहम जानकारी सामने आ रही है जो आपर यूपी सरकार के सौधन के उप्लब्धियों को लेकर प्रेस कॉन्फरेंस करेंगे तो यूपी सरकार के सौधन के उप्लब्धियों को बताया जाएगा और साड़ी तीन बजे सरकारी वहन से पहुचेंगे सरकेट हाउस और हमारे साथ हमारे समाता प्रवीन शुर्वस्तफ जोड़ चोके हैं प्रवीन आज अनिल राजभर गूंडा के दौरे पर हैं क्या जानकारी है उनके आज के इस दौरे से जोड़ी दिन में ताड़े तीन बज़े सरक्रिट हाउस गूंडा पहुंचेंगे गोंडा में इसके बारे में प्रभारी देवी पाटन मंडल के प्रभारी मंस्री परबारी इनका आगमन लगातार गोंडा में होता रहता है इसे पहले भी ये आके बन विभाग की जो के द्वारा जो पेर लगानी का काईकरा महाँ सो उसमें भी आयते और वहीं कुछी को लेकर आज जो यूपी सर्कार किस्वा जिनकी जो उपलब दिया है उसको लेकर आज ये प्रेस कांसर जिला सबाधार पंचाय धौन में जो जिल अनल राजबर ये आहमख़बर आपको मता रहे और साड़े 3 बजे मंतरी सरकारी वहान से पहुँचेंगे सरकिट हाओस से ये आहमखर आपको मता रहें गूंडा के दोरे पर काबिन वंथरी अनल राजबर और 4 बजे जला 55 जभ़ादार में प्रेस कॉंफरेंस भी करेंगे तो फलहाल ये आम जानकारी आपको हम बता रहे हैं और गोंडा के दोरे पर है कैबिनेट वंत्री अनल राजबर